So hey guys, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Spiral Matrix Traversal के बारे में। बेसिकली Spiral Matrix Traversal क्या होता है हम लोग ये सीखेंगे, प्लस हम लोग इसके साथ साथ सीखेंगे कि वो ईजीएस्ट तरीका क्या है Spiral Matrix Traversal को सीखने का। देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्लेसमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, और स्टूडेंट्स को भी इसको सीखने में काफ़ी दिक्कतें आती हैं। तो मैं आपको एक ऐसा अप्रोच बताने वाला हूँ जो आपको लॉन्ग लास्टिंग याद रहेगा, लंबे टाइम तक याद रहेगा और आप इसको ईजिली जब चाहो रिकॉल कर पाओगे। देखो मेन चीज़ क्या होती है कोडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से कि जब भी आप किसी क्वेश्चन को अप्रोच करो तो आपने अगर उसको पास्ट में किया हुआ है तो वो आपको एकदम से रिकॉल हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे भी हम लोग यही बात करने वाले हैं कि एक ऐसा तरीका क्या हो सकता है जिससे हम इस क्वेश्चन को जब चाहे रिकॉल कर पाए, हमें एक बेसिक लॉजिक पता हो इस क्वेश्चन का। तो वो लॉजिक हम लोग आज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। Then फिर पहले हम अप्रोच देखेंगे कि हम लोग कैसे कैसे इस क्वेश्चन को प्रोसीड करेंगे थ्योरेटिकली, then फिर हम लोग इसको कोड में देखेंगे कि कोड में कैसे करना है, और एक बार थ्योरेटिकली हमने सीख लिया तो कोड में तो ईजी हो जाएगा उसको इंप्लीमेंट करना। तो देखो सिंपल क्या है, करना क्या है यहाँ पे। देखो ये आपका एक मैट्रिक्स है, ये फोर बाई फाइव ऑर्डर का मैट्रिक्स है। मान लो हमें नहीं पता कि ये फोर बाई फाइव ऑर्डर का है, मेरे को सिर्फ इतना पता है कि ये एन बाई एम ऑर्डर का कोई मैट्रिक्स है, एन बाई एम ऑर्डर का कोई मैट्रिक्स है जिसमें n equals to number of rows है और m equals to number of columns है। ठीक है, ओके। अभी बात करते हैं कि इसको कैसे प्रोसीड करना है। अब इसका नाम है spiral matrix traversal. Spiral matrix traversal का मतलब क्या होता है? देखो स्पाइरल अगर आपने देखा हो कभी तो स्पाइरल हमेशा इस फॉर्म में चलता है ऐसे। इसका मतलब क्या है कि ये बाहर से अंदर की तरफ को जाता है, सेंटर की तरफ को। अब ये हमारा मैट्रिक्स है, अगर हम स्पाइरल में इंप्लीमेंट करें इस मैट्रिक्स को या स्पाइरल ऑर्डर में प्रिंट करें तो देखो यहाँ पे आपका जो मैट्रिक्स है अगर इसको स्पाइरल ऑर्डर में प्रिंट किया जाएगा तो यहाँ पे पहले ये बाहर वाले सारे रोज और कॉलम्स प्रिंट होंगे, फिर एक एक करके ये अंदर जाता चला जाएगा और एंड में ये लास्ट एलिमेंट पे पहुंच जाएगा मैट्रिक्स के, जो भी इसको लास्ट एलिमेंट मिलेगा बेसिकली सेंटर में मैट्रिक्स के। अब देखो हम बात करते हैं कि इसका अप्रोच क्या होने वाला है। तो अप्रोच काफी सिंपल है Spiral Matrix Traversal का। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे चार पोजीशंस लेंगे। क्या लेंगे? चार पोजीशंस लेंगे, और वो चार पोजीशंस होंगी लेफ्ट, राइट, टॉप और बॉटम। तो ये वाला जो होगा हमारा, ये होगा हमारा लेफ्ट, ये होगा हमारा टॉप, ये होगा हमारा राइट एंड ये जो होगा हमारा, ये होगा हमारा बॉटम। ओके, तो ये जो लेफ्ट है बेसिकली ये रिप्रेजेंट करता है हमारे जीरोथ कॉलम को और राइट रिप्रेजेंट करता है हमारा लास्ट कॉलम को। तो मतलब लेफ्ट हमारा इस डायरेक्शन में बढ़ेगा और राइट हमारा इस डायरेक्शन में बढ़ेगा। ठीक है, तो देखो, और अगर हम टॉप की बात करें तो टॉप हमारा रिप्रेजेंट करता है जीरोथ रो को और बॉटम हमारा रिप्रेजेंट करता है लास्ट रो को। ठीक है, तो यहाँ पे दो अप्रोच हमारे पास होने वाली है बेसिकली। मैं आपको बताता हूँ कौन से दो अप्रोचेज होंगे। तो देखो दो अप्रोच आपकी मैक्सिमम पॉसिबल क्या हो सकते हैं कि या तो आप हॉरिजॉन्टली मूव करोगे या फिर आप वर्टिकली मूव करोगे। ठीक है, जब आप हॉरिजॉन्टली मूव करोगे तो आप लेफ्ट टू राइट मूव करोगे या फिर राइट टू लेफ्ट मूव कर सकते हो, इससे ज्यादा आप कुछ नहीं मूव कर सकते, राइट लेफ्ट टू राइट या फिर राइट टू लेफ्ट। ऐसी अगर आप वर्टिकली की बात करो तो आप टॉप टू बॉटम मूव कर सकते हो या फिर आप बॉटम टू टॉप मूव कर सकते हो, ठीक है। अब हम यहाँ पे यही काम करने वाले हैं। हम लोग जब लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे तो हम लेफ्ट टू राइट लेंगे, और जब हम ऊपर से नीचे मूव करेंगे तो हम लोग टॉप टू बॉटम लेंगे। अब इसका अप्रोच देखते हैं होगा क्या। तो पहले हमें चार वेरिएबल्स बनाने पड़ेंगे। चार वेरिएबल्स हम लोग बना लेते हैं फटाफट। तो देखो सबसे पहला वेरिएबल मैं बनाता हूँ लेफ्ट, इंट लेफ्ट, इसकी कोई वैल्यू होगी। Then फिर जो हमारा नेक्स्ट वेरिएबल होगा वो हमारा टॉप, ये भी इंटीजर टाइप का ही होगा, इसकी भी कोई वैल्यू होगी। Then फिर होगा हमारा we can say right, इसकी भी कोई वैल्यू होगी। और फिर होगा हमारा बॉटम, इसकी भी कोई एक वैल्यू होगी, ठीक है। अब बात करते हैं लेफ्ट की हमारी क्या वैल्यू है। तो लेफ्ट हमारा रिप्रेजेंट करता है इनिशियली, इनिशियल कंडीशन में ये रिप्रेजेंट करता है हमारा जीरोथ कॉलम को, तो इसकी वैल्यू होगी जीरो। टॉप जीरोथ रो को रिप्रेजेंट करता है तो इसकी भी वैल्यू जीरो होगी। राइट हमारा रिप्रेजेंट करता है लास्ट कॉलम को, तो इसकी रिप्रेजेंट होगी m minus one. And bottom जो है हमारा रिप्रेजेंट करता है वो लास्ट रो को रिप्रेजेंट करता है, तो इसकी वैल्यू होगी एन माइनस वन। तो ये चीज़ समझो, ये जो m और n है, n हमारा नंबर ऑफ रोज थे, ये हमने पहले डिस्कस कर चुके हैं हम लोग यहाँ पे नंबर ऑफ रोज, और m है हमारा नंबर ऑफ कॉलम्स। अब समझो तो देखो यहाँ पे क्या सिनेरियो होगा, जब हम लेफ्ट टू राइट यानी हॉरिजॉन्टली मूव करेंगे तो हम लोग अपने लूप को लेफ्ट टू राइट चलाएंगे, और जब हम वर्टिकली मूव करेंगे तो हम अपने लूप को टॉप से बॉटम चलाएंगे। अब देखो सबसे पहला लूप लगाते हैं। तो सबसे पहला लूप हम लोग चलाएंगे इस रो को प्रिंट करने के लिए। ये हमारी जीरोथ रो है, इसको प्रिंट करने के लिए, क्योंकि हमारा स्पाइरल इस ऑर्डर में चलेगा। मैं आपको दिखाता हूँ किस ऑर्डर में। तो जो हमारा स्पाइरल चलेगा बेसिकली वो कुछ ऐसे चलेगा, ठीक है, ये देखो ऐसे, और एंड में उसके पास ट्वेल्व आना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं जो स्पाइरल चलने वाला है इसको कैसे चलाना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हमारी ये रो आएगी, तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, लूप लगाते हैं जिससे ये रो प्रिंट हो जाए। तो मैं लिखूंगा for int i equals to, इसमें हम लोग कैसे जाएंगे, इसमें हम जाएंगे लेफ्ट टू राइट ऐसे। तो इसका मतलब क्या है, हम लोग लेफ्ट से शुरू करेंगे, I equals to left, ठीक है, कहां तक जाएगा, i less than equals to right, और इसको करेंगे हम इटरेट प्लस प्लस से, आई प्लस प्लस, ठीक है। अब इसको लूप के अंदर हम लोग क्या लिखेंगे, लूप के अंदर हम लोग लिखेंगे सी आउट और अपनी ये रो प्रिंट करेंगे। ये रो प्रिंट कराने का क्या फंडा है कि हमें सिर्फ ये रो प्रिंट करानी है, इससे अगली रो नहीं प्रिंट करानी। इसका मतलब हमारी रो जो है वो कांस्टेंट रहेगी, जीरो एथ रो ही रहेगी हमेशा। तो इसका मतलब हम लोग जब एरे के अंदर यानी हमारी मैट्रिक्स के अंदर जब हम यहाँ पे वैल्यूज पास करेंगे तो रो को हम कांस्टेंट रखने वाले हैं। तो रो क्या रिप्रेजेंट करता है हमारा, रो रिप्रेजेंट करता है हमारा टॉप। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा टॉप, रो तो हमारी कांस्टेंट रहेगी और हमारे कॉलम्स बढ़ेंगे, तो कॉलम्स हमारे आई से इटरेट होते चले जाएंगे हर बार। तो अभी मैं आपको ये समझा देता हूँ कि ये काम कैसे करेगा, बेसिकली क्या इसका कंट्रोल रहने वाला है। तो देखो फॉर एग्जाम्पल हमारा सबसे पहले देखते हैं I equals to left है, इसका मतलब I equals to हमारा जीरो है, I equals to zero.
अब हमारा क्या हुआ, हमारा इसके अंदर आया तो इसने लिखा एरे ऑफ टॉप और आई। तो एरे यानी कि टॉप कितनी है हमारी, टॉप की वैल्यू भी अभी जीरो है, तो जीरो कॉमा जीरो चाहिए सबसे पहले इसको। तो जीरो कॉमा जीरो पे क्या है, वन, इसने वन प्रिंट कराया। फिर ये आगे जाएगा, आगे वापस हमारा आई कितना हो गया वन, तो इस बार क्या चाहिए इसको, एरे टॉप और वन। टॉप कितना है अभी भी हमारा जीरो है, तो यहाँ पे देखो टॉप हमारा जीरो है, यानी जीरो एथ रो का फर्स्ट कॉलम चाहिए, यानी कि टू ये प्रिंट करा देगा। फिर ऐसे ही नेक्स्ट थ्री, फिर फोर और फिर फाइव, और फाइव पे जाके रुक जाएगा क्योंकि ये I less than equals to right लिखा है हमने, ठीक है। तो इस तरीके से काम करने वाला है। तो ये लूप हमारा इस पूरी रो को प्रिंट करके दे देगा। तो मैं इसको लूप को यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ। अब बात करते हैं कि ये लूप तो हो गया, यानी ये रो तो मेरी प्रिंट हो गई। अब बात करते हैं मेरे को चाहिए अगला टेन, और इस बार मेरे को वर्टिकली जाना है, मेरे को यानी कि यहाँ पे ये कॉलम प्रिंट कराना है जिसमें मेरे को फाइव इंक्लूड नहीं करना। इसका मतलब क्या है, मेरे को रो वाइज हर बार मेरी इस बार रो चेंज होगी, first row, second row, third row, मतलब zero row, first row, second row, third row, और फिर इसमें भी मेरा कॉलम जो है वो कॉन्स्टेंट रहेगा। तो इसका मतलब कॉलम कौन सा है मेरा, कॉलम तो मेरा राइट वाला है, प्लस रो कौन सी जाएगी मेरी, टॉप टू बॉटम जाएगी। तो हम लोग कहाँ से चलेंगे, हम लोग टॉप से बॉटम चलेंगे और राइट कॉलम जो है इसको कांस्टेंट रखेंगे, समझ रहे हो। मतलब हम लोग जाएंगे तो टॉप टू बॉटम, हमारा अप्रोच तो टॉप टू बॉटम होगा, और कॉलम जो हमारा फिक्स रहेगा वो राइट रहेगा। देखो यहाँ पे तीन चीजें हैं, हम लोग कहाँ से चल रहे हैं, कहाँ तक जा रहे हैं और फिक्स किसको रख रहे हैं, और फिर उसके बाद इटरेट किसको कर रहे हैं, ये भी मेन चीज है, ठीक है। तो अभी देखो, अभी यहाँ पे देखो हमारा ये रो प्रिंट हो गया था, इसका मतलब क्या है, हमें यहाँ पे आना है, टेन पे आना है। तो टेन पे आने के लिए हमें किसको इटरेट करना पड़ेगा, हमें इटरेट करना पड़ेगा टॉप को, क्योंकि ये हमारा रो को रिप्रेजेंट करता है। तो अभी हमारा टॉप जीरो एथ रो में था, इसको मेरे को नेक्स्ट रो यानी कि इस टेन पे लाने के लिए इसको इंक्रीमेंट करना पड़ेगा एक से। तो देखो मैं यहाँ पे लिख दूंगा, इस लूप के खत्म होने के बाद मैं लिखूंगा टॉप प्लस प्लस, और ये मैंने टॉप को एक इंक्रीमेंट कर दिया। अब बात करते हैं नेक्स्ट। अब देखो अब मैंने टॉप प्लस प्लस कर दिया, अब अगला लूप लगाते हैं, फोर इंट I equals, इस बार हम कैसे चल रहे हैं, वर्टिकली चल रहे हैं। वर्टिकली कैसे चलते हैं, टॉप टू बॉटम या बॉटम टू टॉप। तो अभी हमारे टॉप टू बॉटम, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे I equals to top, top से शुरू होगा और आई जाएगा बॉटम तक, less than equals to bottom and I plus plus, ठीक है। अच्छा अभी ये सब जो चल रहा है ना, ये एक वाइल लूप के अंदर भी जाएगा, तो वाइल लूप की कंडीशन भी यहाँ पे आएगी, वो मैं बताऊंगा कंडीशन इसको पूरे कोड को लिखने के बाद आपको, ठीक है। तो अभी समझो ये हो गया। अब चलते हैं अंदर, अपने एलिमेंट्स प्रिंट कराते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा सी आउट, इसको कट करते हैं सी आउट, और यहाँ पे हम लोग पास कराएंगे, हमारा इस बार रो चेंज होगा और कॉलम हमारा सेम रहेगा। तो कॉलम को तो हम लोग फिक्स कर लेते हैं अपना, कॉलम कौन सा रहेगा हमारा, कॉलम हमारा राइट कॉलम, तो ये हमारा राइट रहेगा, और रो हमारा इस हर बार चेंज होगा तो हम इसको आई कर देते हैं, ठीक है। और ये हो गया हमारा ये वाला लूप भी बंद, और ये हमें मिल गया ये वाला कॉलम, ठीक है। तो हमारे जो एलिमेंट्स प्रिंट हो गए हैं वो हो गए हैं one two three four five ten fifteen and twenty.
ठीक है। अब मेरे को इसे भी इटरेट करना है, तो इसे इटरेट करने के लिए मैं क्या करूंगा, इसे इटरेट करने के लिए मैं यहाँ पे अब क्या होगा, अब यहाँ पे नाइनटीन पे आना है, मतलब अब ये तो प्रिंट हो गया, इतना तो मेरे पास प्रिंट हो चुका है। अब मेरे को यहाँ से नाइनटीन पे आना है यहाँ पे, तो यहाँ पे आने के लिए मैं किसको माइनस करूंगा, मैं करूंगा क्योंकि यहाँ पे अब मेरा कॉलम चाहिए, मेरे को कॉलम चेंज करना है, रो तो हमारा हो गया, तो कॉलम कौन रिप्रेजेंट करता है, लेफ्ट या राइट। अब ये राइट साइड है तो मैं राइट को एक माइनस करूंगा, तो मैं यहाँ पे राइट माइनस माइनस यानी कि राइट को एक डिक्रीमेंट करूंगा मैं, ठीक है। अब समझो नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा लूप होगा फोर यहाँ पे। अच्छा, इस लूप में एक और जो we can say एक लॉजिक है वो ये है कि यहाँ पे अब आपको एक if statement लगाना पड़ेगा। If statement क्या होगा, फॉर एग्जांपल सपोज करो आपके पास एक ऐसा मैट्रिक्स है, ठीक है, ये मैट्रिक्स है सिर्फ। अब ऐसे मैट्रिक्स में जिसके अंदर आपको सिर्फ पांच एलिमेंट्स ऐसे दिए हुए हैं ऐसे, तो ऐसे मैट्रिक्स में आपका जो कोड है टॉप टू बॉटम वाला वो सिर्फ एक बार एग्जीक्यूट होना चाहिए, क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही रो है। तो ऐसे में आपका जो कोड है वो एक बार एग्जीक्यूट होकर बाहर निकल जाना चाहिए, ना कि आगे तक चलते रहना चाहिए। तो ऐसी कंडीशन को काउंटर करने के लिए, या फिर अगर आपके पास एक ऐसा कंडीशन है जिसके अंदर आपके पास कॉलम एक ही है बट रोज बहुत सारे हैं, ऐसे वन टू थ्री, तो ऐसी कंडीशन में आपका लेफ्ट टू राइट सिर्फ एक बार चलना चाहिए, फिर आपका लूप बाहर आ जाना चाहिए कंडीशन। तो ऐसी प्रॉब्लम्स को काउंटर करने के लिए हम लोग यूज करते हैं यहाँ पे एक if statement का। तो if statement को हम थोड़ा सा अलग कलर से लिखते हैं जिससे कि आप लोगों के लिए थोड़ा सा ईजी हो उसको समझ पाना। तो यहाँ पे देखो, इफ आ, हम लोग चल रहे हैं राइट टू लेफ्ट, इसका मतलब क्या है, left is less than equals to right. इसका मतलब क्या है कि लेफ्ट हमेशा हमारा राइट से छोटा होना चाहिए। अगर हमारा लेफ्ट राइट से छोटा या उसके इक्वल है तभी तक हमारा लूप चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। अब इस कंडीशन में अगर हम देखें, इस वाली में, ये वन टू थ्री इस वाली कंडीशन में, इसमें एक बार होने के बाद हमारा लेफ्ट बड़ा हो जाएगा, क्योंकि हम लेफ्ट को इंक्रीमेंट करेंगे, ऐसे जाएंगे हम ऐसे, तो लेफ्ट को इंक्रीमेंट कर रहे हैं तो लेफ्ट हमारा राइट से बड़ा हो जाता है, इसका मतलब बाहर निकल जाएगा इस लूप से ये। तो जैसे ये कंडीशन आएगी, तो इस वजह से यहाँ पे ये कंडीशन लगाना जरूरी है। ये तो एक एक बार हो गया यहाँ पे, लेकिन इसके बाद ये कंडीशन लगाना जरूरी है। तो अब समझो, देखो ये ये जो था हमारा, ये टॉप और लास्ट कॉलम के लिए था, इसका मतलब इनमें कंडीशन की जरूरत नहीं है, लेकिन अभी हम लोग बॉटम टू टॉप आ रहे हैं, तो ऐसे में क्या होना चाहिए वो मैं बताता हूँ। अब if left is less than equals to right तो ही हमारी कंडीशन जो है वो फुलफिल होगी। तो इसमें हम क्या करते हैं, फॉर लूप लगाते हैं वापस, for int I equals to, अब हम क्या करेंगे, अब हम आ रहे हैं इधर से इधर, यानी कि इस इस डायरेक्शन में, तो इसमें हमारा राइट टू लेफ्ट चल रहा है, तो I equals to right, right से हम लोग शुरू करेंगे, ठीक है, राइट को हम पहले डिक्रीमेंट कर चुके हैं इस कंडीशन में, राइट, और कहां तक जाएंगे हम लोग, लेफ्ट तक, इसका मतलब I should be greater than और इक्वल्स टू लेफ्ट, ठीक है, और आई माइनस माइनस, इस बार हम आई को डिक्रीमेंट कर रहे हैं क्योंकि हम राइट से लेफ्ट की तरफ आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको डिक्रीमेंट करते हैं और इसके अंदर हमारा जो है इसको प्रिंट कराते हैं अपने एलिमेंट्स को, सी आउट एरे, और इस बार हमारा रो सेम है और कॉलम चेंज हो रहे हैं, तो रो हम लोग रखते हैं वापस से, रो कौन सा है हमारा, बॉटम वाला, कॉलम्स हमारे चेंज हो रहे हैं तो इसमें हम आई कर देते हैं और इसको हम लोगों ने कर दिया फिनिश। और यहाँ पे हम लोग अपना इटरेटिंग कंडीशन देते हैं। इस बार कौन होना चाहिए डिक्रीमेंट, इस बार हमारा ये वाला भी प्रिंट हो गया, नीचे वाला कॉलम। तो हमारे क्या क्या एलिमेंट प्रिंट हो चुके हैं मैं एक बार लिख देता हूँ यहाँ पे, one two three four five ten fifteen twenty and nineteen eighteen and seventeen and sixteen हमारे जो हैं यहाँ पे आ चुके हैं। इसको मैं नीचे लिख देता हूँ, ओके ये आ गए। अब बात करते हैं, इसको नीचे लेके चलते हैं थोड़ा सा और। अब हमें इस पे से इस पे स्विच करना है, यानी कि सिक्सटीन से इलेवन पे स्विच करना है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, अब मैं कैसे चल रहा हूँ, अब मैं चल रहा हूँ रो वाइज। तो इसका मतलब क्या है, मेरे को बॉटम टू टॉप जाना है और मेरे को रो को, यानी कि कौन सी रो, यानी कि मेरी बॉटम वाली रो को एक डिक्रीमेंट करना है। तो एक डिक्रीमेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, बॉटम माइनस माइनस कर देंगे, ठीक है। बॉटम माइनस माइनस किया और ये हमारा if condition भी बंद कर दिया। अब if condition दोबारा से लगेगा और वो लगेगा टॉप टू बॉटम के लिए, क्योंकि अब हम कैसे जाने वाले हैं, अब हम ऐसे जाने वाले हैं। तो ऐसे जाने के लिए हम कहाँ जाएंगे, बॉटम टू टॉप जाएंगे। तो उसके लिए हम लगाएंगे if top is greater than equals to bottom, तो ही हमारा कंडीशन चलेगा for int I equals to bottom, bottom से चलेगा। बॉटम को हम पहले से डिक्रीमेंट कर चुके हैं यहाँ पे, और हम कहाँ तक चलाएंगे, I greater than equals to top, ठीक है, और आई माइनस माइनस, ठीक है। और इसको भी हम लोग यहाँ पे चला लेते हैं, सी आउट करते हैं, सी आउट प्रिंट कराते हैं अपना एरे। और इसमें इस बार हमारे रोज चेंज हो रहे हैं, तो रोज चेंज होने के लिए हम लोग रोज को चेंज करेंगे तो आई से, और कॉलम हमारा सेम है तो कॉलम हमारा रहेगा लेफ्ट वाला, ठीक है, लेफ्ट वाला कॉलम रहेगा। ये देखो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा कॉलम कौन सा है, लेफ्ट वाला है, ठीक है। और इसको भी हम लोग कर देते हैं लूप को बंद, और लेफ्ट को इस बार इंक्रीमेंट करेंगे। लेफ्ट को क्या करेंगे, इंक्रीमेंट करेंगे। क्यों इंक्रीमेंट करेंगे मैं बताता हूँ क्यों करेंगे। ये देखो अभी लेफ्ट हमारा यहाँ पे आ चुका है, ये सिक्स तक प्रिंट हो गया है, तो लेफ्ट को एक इंक्रीमेंट करना है ऐसे इस तरीके से, ठीक है। तो लेफ्ट हमारा एक इंक्रीमेंट होगा तो हमारा यहाँ पे जाएगा लेफ्ट सेकंड कॉलम पे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा चलना है। तो लेफ्ट को एक इंक्रीमेंट कर लिया और यहाँ पे हमारा फॉर लूप भी बंद कर दिया। ये समझ आया। अब बात करते हैं, ये तो हुआ हमारा ये फॉर लूप। अब ये कब तक चलेगा प्रोसेस, ये प्रोसेस को कंट्रोल करेगा हमारा वाइल लूप। वाइल लूप कहाँ पे लगेगा मैं बताता हूँ। इसको हम लोग इरेज करते हैं सारे को। अब देखो आपका जो वाइल लूप है वो तब तक चलेगा जब तक आपका टॉप बॉटम से छोटा रहेगा और लेफ्ट हमेशा राइट से छोटा रहेगा। मतलब जब तक आपका लेफ्ट राइट से छोटा रहेगा और टॉप हमारा बॉटम से छोटा रहेगा तब तक हमारा वाइल लूप चलेगा। तो मैं यहाँ पे लगा दूंगा condition while top is less, we can say less than equals to bottom, and and operator लगाएंगे, दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, left is less than equals to right, तब तक हमारा वाइल लूप चलता रहेगा। और इस वाइल लूप को हम लोग नीचे कर देते हैं क्लोज। ये देखो ये मेरा वाइल लूप भी क्लोज हो गया। तो ये था आपका टोटल स्पाइरल ट्रेवर्सिंग का लॉजिक, कैसे आपका स्पाइरल ट्रेवर्सिंग होनी है। अब इसको कोड में देखते हैं और फटाफट मैं आपको समझा देता हूँ कैसे होना है, ठीक है। तो यहाँ पे चलते हैं वी एस कोड में अपने। अब वी एस कोड में अपना जो एरे है हम लोग यूजर से ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखो इंट एन कोमा एम, ये मैं यूजर के सामने अपने दो वेरिएबल्स रख रहा हूँ जिसमें यूजर हमारा नंबर ऑफ रोज और कॉलम्स को एंटर करेगा। तो दो नंबर ऑफ रोज और कॉलम्स बना लिए और इसमें हम लोग यूजर से बोल लेते हैं कि कितने डायमेंशन का वो चाहता है। अब हम एक एरे को डिक्लेयर करते हैं, तो इंट, और यहाँ पे हम लोग एक एरे बना लेते हैं ए आर आर नाम का, जिसके अंदर दो हम ये जो हमने डायमेंशंस लिए हैं या ऑर्डर लिया है उसको पास करते हैं। एन बाई एम का ये हमारा एरे होने वाला है। और अब हम यूजर से जो है इस एरे को जो है इस एरे के एलिमेंट्स को इनपुट ले लेते हैं। तो हम लोग यहाँ पे चलाते हैं एक लूप फॉर, तो यूजर से हमने एरे ले लिया, अब इस एरे को हमने स्टोर भी करा दिया। अब देखो अब क्या करना है, अब यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को यहाँ पे इस एरे को जो हमने लिया है यहाँ पे अपने हमें सबसे पहले क्या करना था, चार पोजीशंस बनाने थे। तो हम पोजीशंस बना लेते हैं। Int left equals to left zero से शुरू करना था, राइट शुरू करना था हमारा हमें we can say m minus one से, इंट इसको यहाँ पे एक स्पेस को हटा लेते, एक स्पेस ज़्यादा आ गया, ओके, टॉप और जी इंट बॉटम, और जो हमारा टॉप है इसकी वैल्यू जीरो रहने वाली थी और बॉटम की वैल्यू रहने वाली थी एन माइनस वन। अब ये क्या करते हैं, अब ये हम लोग अपना वाइल कंडीशन लगाते हैं। वाइल से शुरू होना है ना, while left is less than equals to right and top is less than equals to bottom, तब तक हमें लूप चलाना है, ठीक है। अब यहाँ पे अपना पहला लूप लिखते हैं for int i equals to left से चलना है, लेफ्ट कहाँ तक जाना है, i less than equals to right और आई प्लस प्लस, और यहाँ पे अपना जो एरे है उसको कर लेते हैं सी आउट, मतलब अपने एलिमेंट्स को प्रिंट करा लेते हैं एरे ऑफ। इस बार हमारा रो सेम रहेगा तो रो हमारा रहने वाला है टॉप, कॉलम है वो हमारे चेंज होंगे तो हमारे कॉलम के अंदर हम लोग लिखते हैं आई। एंड यहाँ पे अब हम बात करते हैं अपना इटरेटिंग कंडीशन लगाते हैं टॉप प्लस प्लस, ठीक है, और इसी को हम लोग सेम रिपीट करेंगे बार बार। ये लूप मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। अब हम चलेंगे टॉप टू बॉटम, दो लूप्स हमने इनिशियल वाले लगा लिए। अब हम अपना if condition लगाते हैं, इफ ओके, सो अभी हम अपना कोड जो है वो पूरा लिख चुके हैं। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ जिससे आप लोगों को दिखने में थोड़ा आसानी हो। तो कोड हम लोग पूरा लिख चुके हैं, अब इसको थोड़ा सा हम लोग जो है रन करके देखते हैं, ठीक है। तो इसको मैं करता हूँ सेव और इसको करते हैं हम लोग रन। रन करने के लिए फटाफट टर्मिनल को थोड़ा सा ऊपर करते हैं। यहाँ पे मैं अपने रोज और कॉलम सेंटर करता हूँ। मैं बनाता हूँ एक मैट्रिक्स थ्री बाई फोर की। ओके, अब ये मेरे से पूछेगा एलिमेंट्स, तो एलिमेंट्स हम लोग देते हैं one two three four five six seven eight nine और टेन इलेवन एंड ट्वेल्व। तो देखो one two three four eight twelve eleven. अच्छा, इसको हम थोड़ा सा ना वैसे करते हैं कि थोड़ा सा इनके बीच में गैप भी रहे, जिससे हम लोगों को समझ में आए कि we can say थोड़ा सा गैप है इनके बीच में, ठीक है। यहाँ पे हम लोग करते हैं थोड़ा स्पेस ऐड करते हैं और अब इसको बंद करते हैं। ओके, अब इसको सेव करके रन करते हैं दोबारा। तो देखो यहाँ पे हम लोग थ्री बाई फोर की एक मैट्रिक्स बनाएंगे, three by four and elements pass करेंगे one two three four five six seven eight eight nine ten eleven, sorry twelve लिख दिया पहले, चलो कोई बात नहीं, इलेवन लिख लेते हैं अभी। तो देखो one two three four eight eleven twelve ten nine five six seven six. तो अभी मेरे सामने मेरा जो स्पाइरल प्रिंटिंग है वो होके आ गया है और मेरा मैट्रिक्स एक स्पाइरल की फॉर्म में प्रिंट हो चुका है। तो I hope आपको ये सिस्टम क्लियरली समझ में आ गया होगा कि कैसे करना है। आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे तो आपको इजीली आ जाएगा और आप भूलोगे नहीं कभी भी लेफ्ट राइट वाले पंगे को, और इजीली आप भी इसको समझ सकते हो अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो। बस मेन चीज़ है जो रिक्वायरमेंट है वो है प्रैक्टिस की। Okay, thank you so much for watching the video. अगर ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस देखने हैं कोडिंग के रिगार्डिंग या फिर किसी भी पर्टिकुलर एल्गोरिथम या सॉल्यूशन के रिगार्डिंग, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे साथ ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए।